सो गाइस, तो क्या आपके बाल भी सफ़ेद होना स्टार्ट हो गए हैं? एंड बढ़ती उम्र के साथ ये प्रॉब्लम तो होती ही है। एंड इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन देने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं हेयर डाइज का। एंड कई बार कुछ ऐसे हेयर डाई कलर होते हैं जो कि हमारे स्कैल्प को इरिटेट करते हैं, हमारी स्किन को इरिटेट करते हैं। एंड आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसा hair colour डाई जो कि आपके स्कैल्प को बिल्कुल इरिटेट नहीं करेगा एंड आपके बालों को स्मूथ एंड शाइनी बनाएगा एंड एक अच्छा कलर आपके बालों को देगा। सो गाइस, तो ये है streax का टेंडर लविंग कलर, जिसे हम streax का TLC कलर भी बोलेंगे। एंड ये soft जेल hair colour है और इस तरह के आउटर बॉक्स में आता है। एंड बॉक्स को देखकर इसका लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है कि काफ़ी एक प्रीमियम क्लासिक लुक के साथ आता है। एंड सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि कोई भी hair colour dye colour use करने से पहले आपको एक पैच टेस्ट ज़रूर कर लेना चाहिए। एंड कंपनीज कितना भी क्लेम करे कि केमिकल फ्री है, लेकिन कुछ ना कुछ परसेंट केमिकल्स तो डाला जाता है। हेयर्स को नेचुरल लुक जो बालों की होती है ब्लैक कलर, अगर वो आपके बालों से जा रही है, उसको काला कर रहे हैं, तो उसमें कुछ ना कुछ केमिकल्स तो डाले ही गए हैं। एंड बाद में दी गई है safety instruction and useful tips. तो वो चीज़ें आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि सबसे पहले आप बालों को अगर कलर करने के लिए हमेशा हाथों में ग्लव्स ज़रूर डालें। एंड बालों को कलर करने के लिए कभी भी डायरेक्टली हैंड यूज़ नहीं करनी चाहिए, कोई ना कोई प्लास्टिक का ब्रश लेना चाहिए। एंड जब भी आप बालों में hair colour को यूज़ करें तो आप धूप में ना जाएं, आप हेड वॉश करने के बाद धूप में जाएं। एंड कभी भी बालों को कलर करने के लिए उसको किसी भी पॉली पैक से कवर ना करें। तो इस तरह की कुछ यूज़फुल टिप्स हैं, आप जब परचेज़ करेंगे तो आपको दिख जाएगी। एंड ये सॉफ्ट जेल कॉम्पोजिशन के साथ आता है। एंटीऑक्सीडेंट फ्रूट एक्सट्रैक्ट इसके अंदर डाला गया है ताकि इसकी भी जो भी स्मेल होती है वो आपको बुरी ना लगे। एंड मैं आपको बताऊं कि मैंने इसे यूज़ कर लिया है तो इसकी बिल्कुल भी हार्ड फ्रेगनेंस नहीं है, बिल्कुल अमोनिया इसके अंदर नहीं है डेफिनेटली, बिकॉज ये इरिटेट नहीं करता है। ग्लोज एनहेंस कंडीशनर एंड ये आपके बालों को बहुत अच्छे से कंडीशनर भी करता है, स्मूथ एंड शाइनी बनाता है। एंड अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस यहाँ टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ दिया गया है, लेकिन ये मुझे मिला है only one hundred seventy five rupees में। एंड मैंने यहाँ की लोकल मार्केट से ही इसे परचेज़ किया है। वन ईयर की शेल्फ लाइफ के साथ आता है। एंड इसके अंदर जो दिए गए हैं कलर एंड डेवलपर एंड यहाँ उसकी क्वांटिटी भी दी गई है। तो कलर इंट दिया गया है थर्टी ग्राम, डेवलपर दिया गया है फोर्टी फाइव एम एल, कंडीशनर दिया गया है ट्वेंटी एम एल एंड ग्लव्स दिए गए हैं, एप्लीकेशन ब्रश दिया गया है, इंस्ट्रक्शन लीफलेट दी गई है। एंड अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये ओरिजिनल है या नहीं है तो यहाँ पर एक बारकोड भी दिया गया है, आप उसे स्कैन कर सकते हैं, उससे आपको इसकी ओरिजिनलिटी के बारे में पता चल जाएगा। एंड यहाँ मैंने बॉक्स को ओपन कर लिया है। जैसा कि बॉक्स के आउटर साइड में दिखाया गया था कि इसके अंदर कौन कौन सी ट्यूब्स दी गई हैं, तो सभी चीज़ें सेम हैं। Colour and developer, conditioner, gloves, applicator brush and instruction leaflet. And इस लीफलेट के ऊपर सभी लैंग्वेज में आपको अच्छे से डिफाइन किया गया है कि इसे कैसे यूज़ करना है, इसके एप्लीकेशंस क्या रहेंगे।
तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे मैंने कैसे यूज़ किया एंड इसके रिजल्ट्स कैसे आए। तो यहाँ गाइस कलर को मिक्स करने के लिए मैंने ले लिया है एक बाउल और हमेशा कभी भी किसी भी कलर को मिक्स करना हो तो आप प्लास्टिक का ही बाउल लें। कोई स्टील की कटोरी या स्टील का कोई भी ऐसा एल्यूमिनियम का बर्तन नहीं होना चाहिए। हमेशा प्लास्टिक के बाउल में ही किसी भी hair colour डाई को मिक्स करना चाहिए। एंड यहाँ मैंने क्वांटिटी ले लिया इसकी हाफ़, क्योंकि मेरे बालों के अंदर जो वाइट है, मतलब वाइट हेयर बहुत ज़्यादा है, तो मैं इसलिए इसकी ज़्यादा क्वांटिटी ले रही हूँ। अगर गर्ल्स हैं और हेयर लेंथ या हेयर ज़्यादा वाइट है तो ज़्यादा अमाउंट आप यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैन अगर यूज़ करते हैं तो three to four time easily लग जाएगा, अगर लेकिन वुमेन यूज़ करती है तो ओनली टू टाइम ही लगेगा। एंड मेज़रमेंट का यहाँ पर जो है मार्क दिया गया है, तो उसके अकॉर्डिंग आप इसे हाफ हाफ ले सकते हैं। अकॉर्डिंग इनके अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो सिर्फ ये दो ही एप्लीकेशन के लिए इनफ है। तो मैंने हाफ हाफ ले लिया है यहाँ पर। और यहाँ मैं आपको बात बताऊँ तो कलर एंड जो जाता है डेवलपर उससे थोड़ा सा ज़्यादा जाता है एंड उसकी क्वांटिटी भी ज़्यादा दी गई है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है एंड आप इसको लगाना शुरू करते हैं। एंड सबसे पहले आप देख लीजिए, आपको मेरे बाल वाइट दिख रहे होंगे रूट्स में। कोई भी hair colour हम यूज़ करते हैं तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम फिफ्टीन या ट्वेंटी डेज़ ही रहता है। उसके बाद अगर आपके बाल नेचुरली वाइट होने शुरू हो गए हैं, इट मीन्स कि रूट से वाइट आने स्टार्ट हो गए हैं, तो आपको हर फिफ्टीन या ट्वेंटी डेज़ बाद कलर हेयर डाई लगाने की ज़रूरत पड़ती ही है। तो इस तरह से मैंने अपने हेयर्स को टू पार्टीशन में डिवाइड कर लिया है एंड रूट्स से लेकर मैं इसे लगा रही हूँ। लेंथ में ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन रूट्स में ही वाइट हेयर्स हैं एंड ऐसे बारीक बारीक लेयर्स मैं उठा रही हूँ ब्रश के बैक साइड से। एंड मैंने इसके अंदर जो ब्रश दिया गया था उसको यूज़ नहीं किया है, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास एक ब्रश जो हेयर डाई वाला है वो पहले से ही पड़ा था, तो मैं उसी को यूज़ कर रही हूँ। तो इसमें कॉम्बी दी गई है तो इसको लगाना थोड़ा कन्वीनियंट हो जाता है, ईजी हो जाता है। तो इस तरह से मैं अपने पूरे बालों में ही इसे लगा लूँगी, क्योंकि मुझे पूरे बालों में ही इसकी रिक्वायरमेंट है, क्योंकि थोड़े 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 हेयर सभी जगह पे हैं। एंड इसको यूज़ करने के बाद आप इसे 40 टू 45 मिनट्स तक अपने हेयर्स में रखेंगे और उसके बाद आप शैम्पू कर सकते हैं। नॉर्मली अगर मैं कोई भी hair colour लगाती हूँ तो शैम्पू नहीं करती हूँ, लेकिन इसके बाद मैं शैम्पू कर लूँगी, क्योंकि इसके ऊपर लिखा हुआ है कि आप शैम्पू कर सकते हैं। एंड शैम्पू करने के बाद मैं यूज़ करने वाली हूँ जो इसके अंदर दिया गया है हेयर कंडीशनर। कंडीशनर को भी आप इसे हेड वॉश करने के बाद लगाएंगे और वो भी दो से तीन मिनट अपने हेड पर रखिए। उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से हेड वॉश कर देना है। एंड उसके बाद मैं आपसे मिलती हूँ हेड वॉश करने के बाद कि इसका कलर कैसा आया है। सो गाइस, तो मैंने हेड वॉश कर लिया है और अभी मैंने अपने बालों को सुलझाया भी नहीं है, लेकिन आपको मैं पहले चेक करा दूं कि देखिए स्कैल्प पर इसका कलर बिल्कुल नहीं चढ़ा है, लेकिन बालों में इसका कलर बहुत बहुत अच्छा आ गया है। एंड ये बिल्कुल भी इसके अंदर कोई फ्रेगनेंस नहीं है, काफ़ी अच्छा कलर है।
एंड अब यहाँ देखिए मैंने अपने बालों को अच्छे से ड्राई भी कर लिया है, मतलब सुखा लिया। उसके बाद भी देखिए नेचुरल सा कलर लग रहा है, क्योंकि मैंने लिया था डार्क ब्राउन कलर। कभी भी अगर आपके बाल ब्लैक हैं नीचे के और ऊपर से वाइट शुरू हो गए तो आपको हमेशा थोड़ा सा डिफरेंट कलर लेना चाहिए। अगर आप ब्लैक कलर ही चूज़ करते हैं तो बिल्कुल ओवर लगने लगता है और साफ पता लगता है कि आपने हेयर डाई यूज़ किया हुआ है। एंड अब कोई भी नहीं कह सकता है कि मैंने हेयर डाई का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। And thank you for watching. Bye bye, take care.